तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग 12th class के उर्दू का जो चैप्टर नंबर 7 है, नाम है Toba Tek Singh. बहुत ही अजीबोगरीब नाम है और इंटरेस्टिंग कहानी है। भले ही नाम सुनकर आप लोगों को लग रहा होगा कि ये कैसा उल्टा पुल्टा नाम रख दिया गया है, लेकिन यकीन मानिए बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार चैप्टर है। इस कहानी में आप लोगों को पागल के हरकत के बारे में समझना है। पागलों के जो जिस तरह हरकत करते हैं ना, अलग अलग टाइप के जो पागल होते हैं उनके हरकत को देखना है, ठीक है। पूरी कहानी क्या है, Toba Tek Singh ये किस चीज़ का नाम है, क्या ये एक इंसान का नाम है? अगर आप लोग सोच रहे हैं कि Toba Tek Singh किसी आदमी का नाम है, किसी व्यक्ति का नाम है, तो बिल्कुल गलत सोच रहे हैं। मैं आप लोग को बताऊंगी, पूरी कहानी समझ जाएंगे ना तब आप लोग को पता चलेगा कि Toba Tek Singh आखिर किस चीज़ का नाम है और क्यों इस चैप्टर का टाइटल Toba Tek Singh रखा गया है, ठीक है। तो पूरी कहानी, पूरे चैप्टर को आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को कंप्लीट कराने वाली हूँ। ध्यान में रखिएगा, 12th class की उर्दू का ये चैप्टर नंबर 7 है, नाम क्या है, Toba Tek Singh. तो आज के इस वीडियो में हम लोग इस चैप्टर को एकदम बहुत ही अच्छे तरीके से कंप्लीट करने वाले हैं। ये एक अफसाना यानी कि कहानी है और इस चैप्टर के जो राइटर है यानी कि मुसन्निफ़, लेखक Shahadat Hasan Mantu है। Shahadat Hasan Mantu जो कि अफसाना निगारी के अलावा ड्रामा निगारी भी किए हैं, यानी कि ये तो अफसाना निगार है ही है। देखिए, कहानी लिखने में सबसे पहला नाम आता है प्रेमचंद का और उसके बाद से अगर देखा जाए तो दूसरा स्थान Shahadat Hasan Mantu का होना चाहिए, क्योंकि ये भी बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही मतलब दिल को लुभा देने वाली कहानी लिखा करते थे। तो ये एक अफसाना निगार है। अफसाना निगार के साथ साथ यानी कि कहानी लिखने के साथ साथ ये ड्रामा भी लिखते हैं, यानी कि एक ड्रामा निगार भी है, नावल वगैरह भी लिखे हैं। Shahadat Hasan Mantu के बारे में हम लोग बाद में समझेंगे, जितना भी डिटेल्स आप लोग के बुक में दिया गया है Shahadat Hasan Mantu के बारे में सारा इन्फॉर्मेशन हम लोग बाद में समझेंगे। सबसे पहले हम लोग चैप्टर को समझ लेते हैं और पूरी कहानी को समझ लेते हैं। देखिए, जैसा कि मैं आप लोग को बताई कि Toba Tek Singh, इसमें पागल के हरकत के बारे में आप लोग को जानना है, किस किस तरह के पागल, किस टाइप के पागल होते हैं, ये सारा चीज़ आप लोग को इस चैप्टर में जानना है और देखना है। तो एकदम स्टार्टिंग से मैं आप लोग को कहानी बताती हूँ। देखिए, ये कहानी है तब की जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान का बंटवारा हुआ था। बंटवारे के बाद बहुत सारे लोग इधर उधर, मतलब हलचल मच गई। जो पाकिस्तान में थे हिंदुस्तान के लोग, वो उनको वापस हिंदुस्तान आना था, जो पाकिस्तान के लोग हिंदुस्तान में रह गए थे उनको वापस पाकिस्तान जाना था। मतलब चाहो भगदड़ मच गई थी सभी लोग, मतलब इंसानों, जो व्यक्ति, जो नॉर्मल व्यक्ति है उनके जज्बात तो अलग ही है, उनका मतलब भावना को क्या मैं बताऊं। अभी तो अगर एक घर में झगड़ा हो जाता है तो सोचिए कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो उस वक्त दो देशों के बीच बंटवारा हुआ था और लोग भगदड़ मचा रहे थे, इधर हलचल मची हुई थी। तो उस वक्त के जो नॉर्मल इंसान थे उनके जज्बात तो अलग ही थे, लेकिन इस चैप्टर में, इस कहानी में पागलों के जज्बात को दिखाया गया है। जैसे ही ये खबर मिली कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान का अब बंटवारा हो चुका है, जो पागल हिंदुस्तान के हिंदू और सिख जो पागल है पाकिस्तान में पाकिस्तान के पागल खाने में छूट चुके हैं, उनको वापस हिंदुस्तान आना है, और जो पाकिस्तान के मुस्लिम पागल है जो हिंदुस्तान के पागल खाने में छूटे छूट चुके हैं उनको वापस पाकिस्तान जाना है। जब ये तय हुआ, दिन भी मुकर्रर हो गया, दिन भी तय कर दिया गया कि इस दिन पा, पागलों का बंटवारा हो जाएगा, मतलब पागलों को वापस जो हिंदू और सिख पागल है उनको वापस हिंदुस्तान भेज दिया जाएगा और जो मुस्लिम पागल है उनको पाकिस्तान भेज दिया जाएगा। दिन भी तय हो गया। और जब ये बात पागल खाने में सभी पागलों को पता चली ना, तो पूरा पागल खाने में भगदड़ मच गया, हलचल मच गई सभी। अब देखिए पागल खाने में भी जितने भी पागल रहते हैं ना, एक साथ रहने की वजह से उनके बीच घनिष्ठता हो जाती है, घनिष्ठ मित्रता हो जाती है, जिसकी वजह से वो एक दूसरे को छोड़ना नहीं चाहते हैं। और बिल्कुल उसी तरह हुआ था। ये कहानी है लाहौर के पागल खाने की, जो कि उस वक्त पाकिस्तान में था, ठीक है, लाहौर। तो लाहौर के पागल खाने में जब ये बात पता चली कि अब हिंदुस्तान और पाकिस्तान का बंटवारा हो चुका है, जो हिंदू और सिख पागल है उनको हिंदुस्तान जाना होगा और मुस्लिम जो पागल है उनको पाकिस्तान रहना होगा। तो ये बात जब पता चली तो जितने भी लाहौर के पागल खाने के जितने भी पागल थे ना, एकदम हलचल सी मच गई, भगदड़ मचने लगी, एक दूसरे रोने लगे। कुछ लोग जो है ना बहुत ज़्यादा बेचैन थे कि अब क्या होगा, अब क्या होगा, मतलब तहलका मच गया था पागलों के बीच। अब जो अलग अलग पागल है किस तरह के हरकत करते हैं, किस तरह के वो व्यवहार करते हैं, ये मतलब जाने की खबर सुनकर, बंटवारे की खबर सुनकर किस किस तरह की हरकत करते हैं, वही दिखाया गया है इस चैप्टर में, बताया गया है। तो लाहौर के पागल खाने का एक पागल था जो कि मुसलमान पागल था, जो 12 साल से ज़मींदार पढ़ता था। ज़मींदार नाम का एक अखबार आता है, आता था उस वक्त, तो ज़मींदार नाम का अखबार वो पढ़ता था। उस मुसलमान पागल से एक जो दूसरा मुसलमान पागल है वो पूछा कि अच्छा ये पाकिस्तान है क्या चीज़, बताइए तो ज़रा। तो वो जो मुसलमान पागल था जो कि 12 साल से ज़मींदार पढ़ता था, वो बताया कि जहाँ पर हिंदुस्तान के जिस जगह पर अस्तरें बुनी जाती है ना, उसी को कहा जाता है पाकिस्तान। लो भाई, ये जवाब सुनकर जो दूसरा मुसलमान क्वेश्चन किया था वो मुतमईन हो गया, मतलब वो समझ लिया कि एकदम सही जवाब दिया है, ठीक है। इस तरह पागलों के, अब जब आप लोग पागल के सेंस में आकर इस चैप्टर को समझेंगे ना, बहुत ही अच्छे तरीके से आप लोग को समझ में आएगा, ठीक है। अब देखिए, एक सिख पागल जा एक सिख पागल था जो दूसरे सिख पागल से पूछा कि हम लोग को हिंदुस्तान क्यों भेजा जा रहा है, हमें तो हिंदुस्तान की भाषा नहीं आती। तो वो जो सिख पागल है पहला वाला, वो बोला कि हमें तो आती है हिंदुस्तान की भाषा, मैं तो बोल सकता हूँ, मैं जाने के लिए तैयार हूँ एकदम। देखिए अलग अलग पागल की हरकत, मतलब पूरे पागल खाने में सभी पागलों को ये पता चल गया था कि अब हम लोग बिछड़ जाने वाले हैं। जो एक पागल दूसरे पागल के दोस्त बन चुके थे, इतना घनिष्ठ मित्र बन चुके थे, अब वो एक दूसरे से बिछड़ने वाले थे। तो बहुत ज़्यादा कुछ दोस्त रो रहे थे, कुछ लोग, कुछ पागल जो थे ना वो चिल्ला रहे थे, कोई कोई मतलब अलग अलग हरकत की है। देखिए ज़रा, एक मुसलमान पागल जो नहाते नहाते पाकिस्तान और हिंदुस्तान, हिंदुस्तान और पाकिस्तान के चक्कर में इतना और भी ज़्यादा पागल हो गया ना कि वो नहाते नहाते पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया और इतना ज़ोर से नारा लगाया ना कि फिसल कर गिर गया और बेहोश हो गया। लो भाई, ये इतना ज़्यादा पागल हो गया था कि पाकिस्तान जिंदाबाद का इतना ज़ोर से नारा लगाया कि फिसल कर गिर गया और उसके बाद से बेहोश भी हो गया। ये देखिए कैसा पागल है। कुछ ऐसे पागल थे जो पागल नहीं थे, यानी कि वो लोग क्रिमिनल थे। जो व्यक्ति क्राइम कर देता है उसको फांसी की सज़ा मिल जाती है, बड़ा बड़ा मतलब ख़तरनाक मर्डर कर देता है, क्राइम करता है, तो उसको जब फांसी की सज़ा मिल जाती है ना, तो उसके परिवार वाले उस व्यक्ति को फांसी की सज़ा से बचाने के लिए उसको पागल घोषित कर देते हैं और ले जाकर पागल खाने में छोड़ देते हैं ताकि वो जो व्यक्ति है उसको फांसी की सज़ा ना हो। तो इसी वजह से कुछ ऐसे पागल थे ना, बिल्कुल उसी तरह जिसके परिवार वाले क्या किए थे, पागल घोषित करके पागल खाने में छोड़कर चले गए थे फांसी की सज़ा से बचाने के लिए, लेकिन वो एक क्रिमिनल थे, बहुत बड़ा बड़ा क्राइम किए थे, ठीक है। तो उनको कुछ पता था हिंदुस्तान पाकिस्तान के बंटवारे में, ठीक है ना। उनको पता था कि एक व्यक्ति है जिसका नाम है मोहम्मद अली जिन्ना, जिसको कायदे आज़म भी कहते हैं, और इसने मुसलमानों के लिए एक अलग जगह बनाया हुआ है जिसका नाम है पाकिस्तान। अब पाकिस्तान है कहाँ, इनको भी नहीं पता था। मतलब अखबारों अखबार में भी इस तरह के जो खबरें हैं वो नहीं छपती थी कि ये जो पागल हैं, जो कि क्रिमिनल, मतलब इनको फुल्ली पागल नहीं कहेंगे, क्रिमिनल बोल सकते हैं। तो इनको कुछ काछ पता था और खब अखबार में भी ऐसी खबरें ज़्यादा नहीं छपती थी, तो इनको मतलब पता लगाना मुश्किल भी था। और जो पागल खाने के चपरासी होते हैं, ठीक है, क्या बोला जाता है, दरवाजे के, मतलब आप बोल सकते हैं पहरेदार, पहरेदार जो होते हैं चपरासी, उनसे भी पता लगाना मुश्किल था क्योंकि वो लोग भी अनपढ़ थे, पढ़े लिखे नहीं थे, तो वो क्या ही बता सकते थे, ठीक है। तो ये पागल के बारे में बात हो गई, इनको भी नहीं पता था कि पाकिस्तान कहाँ है, ठीक है। एक पागल जो झाड़ू देते देते हिंदुस्तान पाकिस्तान और पाकिस्तान हिंदुस्तान के चक्कर में ऐसा पागल हो गया ना, इतना ज़्यादा पागल हो गया कि दरख्त की टहनी पर चढ़ गया, दरख्त यानी कि पेड़ की टहनी पर चढ़कर, और वहाँ पर हिंदुस्तान पाकिस्तान का जो नाजुक मामला चल रहा था, बंटवारे का मामला, उस पर दो घंटे तक लगातार तकरीरें करता रहा। ये एक ऐसा पागल था, झाड़ू देते देते अचानक उसको मतलब माइंड में <laughs> अब पागलों का माइंड तो आप लोग जानते ही हैं, तो झाड़ू देते देते अचानक उसके दिमाग में कुछ ख्याल आया होगा, कुछ परिवर्तन हुआ होगा, वो उसके माइंड में कुछ रिएक्शन हुआ होगा और अचानक पेड़ पर चढ़ गया और हिंदुस्तान पाकिस्तान के बंटवारे के मामले पर दो घंटे तक लगातार तकरीरें करता रहा। बहुत सारे लोग उसको समझाए कि भाई नीचे उतर जा, क्यों दरख्त पर चढ़कर पेड़ पर चढ़कर तकरीरें कर रहा है, नीचे आ जा, हो गया बस दो घंटे से तकरीरें कर रहा है, आ जा नीचे। मतलब किसी का बात नहीं मान रहा था। बहुत देर हो गया तकरीरें करते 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 करते, जब उसका जो गर्मी है वो शांत हुआ, <laughs> ठीक है, मतलब दिमाग पर से ये हिंदुस्तान और पाकिस्तान का जो मामला है सर से दिमाग पर से उतरा, तब वो पेड़ पर से भी नीचे उतरकर अपने हिंदू और सिख पागलों को गले लगाकर खूब रोया। मतलब एक दोस्त को बिछड़ने, अपने दोस्त के बिछड़ने का गम जो है ना, ये एक पागल को भी रुला दे रहा था। देखिए पागल के अंदर भी जज्बात होता है, भावना होती है, ठीक है। एक पागल ऐसा था जो एमएससी पास था, रेडियो इंजीनियर मुसलमान था, और इसका मैं क्या कहूँ, ये इतना पागल हो गया हिंदुस्तान पाकिस्तान के चक्कर में कि सारा कपड़ा उतार कर नंगे पूरे पागल खाने में घूम रहा था। सोचिए। आगे देखिए, एक मोटा मुसलमान था जिसका नाम था मोहम्मद अली, जो दिन में पंद्रह सोलह बार नहाता था। कितना बार नहाता था? पंद्रह सोलह बार दिन में, एक दिन में नहाता था ये। एक दिन ये क्या किया कि अपने खिड़की से अपने आप को मोहम्मद अली जिन्ना होने का ऐलान कर दिया। मोहम्मद अली जिन्ना जो कि कायद आज़म जिसको कहा जाता था, तो इसका नाम मोहम्मद अली था। अपने आप को खिड़की से क्या ऐलान कर दिया कि मैं ही हूँ मोहम्मद अली जिन्ना, ठीक है। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछ देता है कि जिसने अपने आप को मोहम्मद अली जिन्ना होने का ऐलान किया उसका नाम क्या था, तो उसका नाम था मोहम्मद अली, याद रखिएगा। आगे देखिए, लाहौर का एक पागल जो कि हिंदू वकील था, यहाँ पर वकील गलत लिखाया है, ये वाला काफ से नहीं रहेगा, ये वाला काफ से रहेगा, ठीक है, वकील। तो लाहौर के एक पागल थे जो कि ये हिंदू वकील थे और ये बेचारे मोहब्बत में पागल हो गए थे। अक्सर लोग मोहब्बत में ही पागल हो जाते हैं जब मोहब्बत में नाकामयाबी मिलती है तो। तो इनको भी मोहब्बत में नाकामयाबी मिली थी, लड़की ने ठुकरा दिया था और ये बेचारे मोहब्बत में पागल हो गए थे, पागल खाने में पड़े हुए थे। जब इनको पता चला कि अमृतसर हिंदुस्तान में चला गया है, बहुत ज़्यादा गुस्सा हुए, क्योंकि जिस लड़की से ये मोहब्बत करते थे वो अमृतसर की थी और इनको लाहौर में रहना पसंद था। तो जिसने भी हिंदुस्तान पाकिस्तान का बंटवारा किया था उसको ढेर सारी गालियाँ दिया, ढेर सारी लंबा चौड़ा गालियाँ देने लगे ये पागल, मतलब ये जो वकील था, सोचिए ये वकील होकर पागल हो गया था मोहब्बत में। <laughs> मोहब्बत किसको क्या बना देती है <laughs> कोई नहीं समझ सकता। तो बेचारे ये पागल बहुत ज़्यादा लंबा चौड़ा गालियाँ दिया। इसके दोस्त जो वो भी पागल थे वो समझाने लगे कि देखो इतना ज़्यादा गालियाँ मत बको, तुमको हिंदुस्तान ही भेज दिया जाएगा तुम्हारी महबूबा के पास। लेकिन ये जो थे हिंदू वकील जो कि पागल हो गए थे, इनको लाहौर में ही रहना पसंद था, तो इसीलिए लंबा चौड़ा गालियाँ देते रहे। अब देखिए यूरोपियन वार्ड में दो एंग्लो इंडियन पागल थे। एंग्लो इंडियन मतलब अंग्रेज़ पागल। हमारे हिंदुस्तान पर अंग्रेज़ का शासन चल रहा था ना, तो ऐसे थोड़ा ना है कि सभी अंग्रेज़ ठीक ही ठाक होंगे, अंग्रेज़ों में भी कुछ पागल निकल जाते हैं। तो यूरोपियन वार्ड में दो एंग्लो इंडियन थे, यानी कि दो अंग्रेज़ पागल थे। इनको इस बात की टेंशन थी, ये इस टेंशन में और भी ज़्यादा पागल हो गए थे कि पहले तो अंग्रेज़ों का शासन था, अंग्रेज़ राज कर रहे थे हिंदुस्तान पर, तो हमें सुबह सुबह एकदम ब्रेड पर मक्खन लगाकर खाने के लिए मिलता था। अब तो अंग्रेज़ भाग गए, अंग्रेज़ का शासन ख़त्म हो गया भारत पर से, तो अब क्या होगा, अब हमें, हम लोगों को मिलेगा कि नहीं ब्रेड पर मक्खन लगाकर। ये इस चीज़ में, मतलब इस टेंशन में थे और भी ज़्यादा पागल हो रहे थे। एक ऐसा पागल था जो एक दिन अपने आप को खुदा कहने लगा, और ये अपने आप को खुदा ही कहता था, जिसे भी देखो मैं खुदा हूँ, ठीक है।
पागल का दिमाग आप लोग समझ सकते हैं। अब देखिए मेन जो कहानी होती स्टार्ट होती है यहाँ से स्टार्ट होती है। उसी पागल खाने में, लाहौर के ही पागल खाने में एक सिख पागल था, सिख पागल जिसका नाम था बिशन सिंह, लेकिन लोग इसको प्यार से Toba Tek Singh बुलाते थे। अब सुनिए, यहाँ पर चैप्टर का नाम है Toba Tek Singh और एक पागल का नाम है Toba Tek Singh, लेकिन इसका रियल नेम नहीं है। इस पागल का रियल नाम क्या है? असल नाम बिशन सिंह। इसको लोग प्यार से Toba Tek Singh इसलिए बुलाते हैं ना क्योंकि बिशन बिशन सिंह जिस गांव में रहता था उस गांव का नाम था Toba Tek Singh, और ये अपने गांव से बहुत ही ज़्यादा मोहब्बत करता था। इतना ज़्यादा अपने गांव से लगाव था ना इसको, बिशन सिंह को, कि लोग इसको Toba Tek Singh यानी कि अब उसके गांव के नाम पर ही उसके उसका नाम लेकर पुकारते थे। यानी कि बिशन सिंह को सभी लोग बिशन सिंह नहीं Toba Tek Singh ही पुकारते थे। Toba Tek Singh इधर आओ, ये ला दो, वो कर दो, ठीक है, क्योंकि बिशन सिंह को अपने गांव से बहुत ही ज़्यादा मोहब्बत थी, ठीक है। तो याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन पूछ देता है कि Toba Tek Singh किस शय का नाम है, तो अब आप लोग को पता चला होगा कि Toba Tek Singh किसी व्यक्ति का नाम नहीं है बल्कि ये जगह का नाम है। भले ही बिशन सिंह को Toba Tek Singh पुकारा जाता था, लोग प्यार से पुकारते थे। तो ये जो सिख पागल था Toba Tek Singh, ये पंद्रह सालों से लाहौर के पागल खाने में था। पूरा इसका जो बाल है ना, जिसे करंट लगता है, <laughs> झटका लगता है बिजली का, तो बाल खड़ा खड़ा ऐसे हो जाता है, उस तरह इसका खड़ा खड़ा बाल हो गया था, चेहरा काला, धूल वगैरह लग गया था, पतला दुबला शरीर था, ठीक है। और ताज्जुब की बात यह है ना कि पंद्रह सालों से उस पागल खाने में Toba Tek Singh रह रहा था और पंद्रह सालों में एक बार भी ये बैठा नहीं था और ना ही लेटा था, ना ही सोया था। पंद्रह सालों में एक बार भी ना ही ये सोया था और ना ही बैठा था, सिर्फ हमेशा खड़े ही रहता था या फिर ऐसे टेक लगा कर थोड़ा सा झपकी ले लेता था, लेकिन कभी ये आज तक लेटा नहीं था, सोया नहीं था और ना ही बैठा था। सबसे बड़ी ताज्जुब की बात ये है, ठीक है, पंद्रह सालों में। और इससे कुछ भी पूछो, दो लोग जब आपस में बात कर रहे होते हैं, ये ध्यान से सुनता बैठकर, जब दो पागल एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं ना, तो ये जो Toba Tek Singh है ध्यान से उन दोनों की बातों को सुनता था। और जब उससे पूछा जाता था, बोला जाता था कि तुम भी कुछ बोलो, सिर्फ सुन ही रहे हो, कुछ बोलो, तो वो और कुछ नहीं, Toba Tek Singh बस इतना ही बात बोलता था, ऊपर दी गड़गड़ दी एंकस दी बेधनिया दी मंग दी डाल ऑफ दी लालटेन। दाल ऑफ दी, ये जो दाल ऑफ दी है ना, ऑफ दी लालटेन के जगह ये लास्ट वाला जो है ना, ये लास्ट वाला लफ्ज़ बदल जाता था। कभी कभी पाकिस्तान गवर्नमेंट आ जाता था, ऊपर दी गुड़गुड़ दी एंकस दी बेधनिया दी दाल ऑफ दी पाकिस्तान गवर्नमेंट, लालटेन की जगह कभी पाकिस्तान गवर्नमेंट, कभी Toba Tek Singh गवर्नमेंट बोल देता था, क्योंकि पागल हो गया था ना। बस इसके मुँह से आप लोग यही सुनेंगे, ऊपर दी गुड़गुड़ दी एंकस दी बेधनिया दी मंग दाल ऑफ दी लालटेन, नहीं तो दाल ऑफ दी पाकिस्तान गवर्नमेंट, ठीक है। जब वहाँ के जो पहरेदार चपरासी थे उनसे पूछा गया कि मतलब ये Toba Tek Singh आखिर कहाँ से आया है, क्या मतलब इसका क्या कहानी है, तो वो ज़्यादा कुछ नहीं बताया। वो बताया कि एक दिन Toba Tek Singh को इसके घर वाले, परिवार वाले बड़ी बड़ी जंजीरें इसके हाथ पैर में डाल कर लाए और इस पागल खाने में छोड़ दिए, और तभी से Toba Tek Singh इस पागल खाने में रह रहा है। और हर साल इसके घर वाले, हर साल नहीं, हर महीने हर महीने Toba Tek Singh के परिवार वाले इससे मिलने के लिए आते थे। और ताज्जुब की बात यह भी है ना कि Toba Tek Singh को दिन तारीख का पता नहीं रहता था, लेकिन फिर भी इसको पता चल जाता था कि इसके परिवार वाले आने वाले हैं।
हर महीने इसको पता चल जाता था, पता नहीं कैसे इसको पता चल जाता था कि हाँ अब मेरे परिवार वाले आज आएंगे। और उस दिन अच्छे से साबुन मल मल कर नहाता था, साबुन एकदम शरीर में पूरा साबुन मल मल कर नहाता, बाल में तेल लगाकर कंघी करता और वैसा कपड़ा पहनता जैसे मतलब जो कभी उसने कपड़ा पहना नहीं हो, यानी कि नया कपड़ा पहनता था और एकदम तैयार होकर अपने परिवार वालों से, अपने घर वालों से मिलने के लिए रेडी हो जाता था। जबकि इसको दिन तारीख का पता नहीं रहता था, लेकिन पता नहीं इसको कैसे जानकारी मिल जाती थी। एहसास जो होता है ना रिश्ते का, वो शायद इसको होता था। लेकिन जब से ये हिंदुस्तान पाकिस्तान का बंटवारा हुआ था ना, तब से Toba Tek Singh के घर वाले इससे मिलने के लिए नहीं आते थे और इसी टेंशन में ये और भी ज़्यादा पागल हो गया था। अब ये अपने आप को मतलब साफ़ सुथरा भी नहीं रखता था, क्योंकि इसको जब पता रहता था कि मेरे परिवार वाले आने वाले हैं तब ना साबुन मल मल कर नहाता था, अच्छे से तैयार होता था। लेकिन कई महीनों से इसके परिवार वाले मिलने के लिए नहीं आ रहे थे, तो एकदम इसके शरीर पर जटा लग गया था, बाल में जटा लग गया था, एकदम शरीर एकदम भूत की तरह दिखाई दे रहा था। अब इससे पूछा जाता था, मतलब दो लोगों के बीच बात होती थी हिंदुस्तान पाकिस्तान की, तो चुपचाप बैठकर सुनता था और पूछा जाता था कि तुम भी, बोला जाता था कि तुम भी कुछ बोलो, तो यही बात बोलता था, ऊपर दी गुड़गुड़ दी एंगस दी बेधनिया दी दाल ऑफ दी लालटेन के जगह बोलता था पाकिस्तान गवर्नमेंट या फिर Toba Tek Singh गवर्नमेंट, लास्ट में यही बदलाव होता था। लेकिन Toba Tek Singh को ये पता था, इतना पागल हो गया था, लेकिन अपने गांव को ये नहीं भूला भूला था, अपने गांव से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता था। Toba Tek Singh अपने गांव का नाम इसको याद था और इसको ये भी पता था कि हमारे परिवार वाले वहीं से आते हैं, ठीक है ना। और फिर भी पागल होने के बावजूद भी इसको अंदर से चाह थी कि मैं वापस अपने गांव Toba Tek Singh लौट जाऊं। सभी लोगों से पूछने लगा, पागल खाने में जितने भी पागल थे सभी से पूछने लगा कि Toba Tek Singh कहाँ है, हिंदुस्तान में है कि पाकिस्तान में है। ये इसलिए पूछ रहा था ना, जब इसको पता चल जाता कि Toba Tek Singh हिंदुस्तान में है कि पाकिस्तान में है तो वो चला जाता, अगर हिंदुस्तान में रहता तो हिंदुस्तान चला जाता टो, Toba Tek Singh अपने गांव, या फिर पाकिस्तान में Toba Tek Singh नाम का गांव रहता तो पाकिस्तान चला जाता। लेकिन इसको पता ही नहीं रहा, Toba Tek Singh को पता ही नहीं था कि Toba Tek Singh नाम का गाँव कहाँ है, हिंदुस्तान में कि पाकिस्तान में। तो ये पता लगाना स्टार्ट किया, जितने भी उस पागल खाने में पहरेदार जो चपरासी थे उनसे भी पूछा, उनको तो वो तो खुद अनपढ़ थे, उनको नहीं मालूम था। बहुत सारे पागलों से पूछा, उससे उन उन लोगों को भी नहीं मालूम था। फिर Toba Tek Singh उस पागल के पास गया जो कि खुद को खुदा समझता था। सोचा Toba Tek Singh शायद ये बता दे कि Toba Tek Singh नाम का गांव कहाँ है, हिंदुस्तान में है कि पाकिस्तान में है। तो गया उस पागल के पास और बोला कि बताओ Toba Tek Singh नाम का गाँव कहाँ है, हिंदुस्तान में है कि पाकिस्तान में है। तो वो जो पागल है जो खुद को खुदा समझता था, खुद लिख दी हूँ क्या, अच्छा खुदा, खुदा रहेगा, ठीक है, खुदा, ठीक है। ये जो है खुद को खुदा समझता था, तो कहने लगा कि मैंने अभी तो इजाज़त ही नहीं दी है Toba Tek Singh नाम के गांव को कि वो हिंदुस्तान में जाए कि पाकिस्तान में जाए, जिस दिन मैं इजाज़त दे दूंगा वो चला जाएगा। लो भाई, इसका बात सुनकर बहुत ज़्यादा बिशन सिंह यानी कि Toba Tek Singh को गुस्सा आया। गुस्सा होकर वो यही बात बोलने लगा, ऊपर दी गुड़गुड़ दी एंगस दी बधनिया दी मंग दाल ऑफ दी लालटेन, पाकिस्तान गवर्नमेंट Toba Tek Singh क्या क्या बोलने लगा, सत श्री अकाल सिख वगैरह बोलते हैं ना, वो बोलने लगा बहुत ज़्यादा गुस्सा होकर।
और उसके बाद से जब वापस आया तो एक दिन बिशन सिंह यानी कि Toba Tek Singh का दोस्त जिसका नाम था फजलेदीन, Toba Tek Singh से मिलने के लिए आया। फजलेदीन क्या था? Toba Tek Singh का दोस्त था, याद रखिएगा। तो फजलेदीन अपने दोस्त Toba Tek Singh से मिलने के लिए लाहौर के पागल खाने में आया और देख रहा था फजलेदीन अपने दोस्त Toba Tek Singh को, लेकिन Toba Tek Singh अपने दोस्त को ही नहीं पहचान रहा था क्योंकि उसको याद नहीं थी ना, पागल हो गया था। तो फजलेदीन बोला कि देखो तुम्हारे घर वाले जितने भी लोग हैं सभी लोग चले गए हैं हिंदुस्तान में, और तुम्हारी बेटी रूप कौर, Toba Tek Singh की बेटी का नाम क्या रहता है? रूप कौर। रूप कौर कह के रुक जाता है इसका फजलेदीन, मतलब इसका जो दोस्त रहता है फजलेदीन वो रूप कौर कह के रुक जाता है, बोलता है कि हाँ हाँ तुम्हारी बेटी रूप कौर वो भी सही ठीक है और वो भी चली गई है हिंदुस्तान। और देखो आ, ये जो फजलदीन है वो बोला कि हो सकता है कि अब तुम भी हिंदुस्तान चले जाओ अपने परिवार के साथ रहने के लिए। तो बलेर सिंह और विधावा सिंह जो कि Toba Tek Singh के ये दोनों भाई थे, तो उनको मेरा सलाम कह देना। कौन बोला? फजलदीन बोला कि इन अपने भाइयों को भी सलाम कह देना, ठीक है, अगर जाओगे हिंदुस्तान तो। Toba Tek Singh सोचा कि क्यों ना फजलदीन से ही पूछ लूँ कि Toba Tek Singh नाम का गाँव कहाँ है, हिंदुस्तान में है कि पाकिस्तान में है। तो पूछा फजलदीन से कि अच्छा ये बताओ कि Toba Tek Singh नाम का गांव कहाँ है, हिंदुस्तान में कि पाकिस्तान में है। इसको भी नहीं पता था। अब देखिए हुआ क्या, देखते ही देखते वो दिन आ गया जिस दिन लाहौर के पागल खाने में जो जितने भी पागल थे, हिंदू और सिख पागल, उनको हिंदुस्तान भेज दिया जाए और जो मुसलमान पागल हैं उनको पाकिस्तान में रख लिया जाए। जितने भी लाहौर के हिंदू और सिख पागल थे उनको क्या किया गया, गाड़ी में बिठाया जा रहा था बॉर्डर पर लेकर जाने के लिए, तभी तो हिंदुस्तान छोड़ा जाएगा ना। तो सभी को गाड़ी पे बिठाया जा रहा था। ये सभी पागल थे, गाड़ी में बिठाना मुश्किल था, ठीक है। औरतें इधर भाग रही थी, कोई उधर भाग रही थी, और जो मेल पागल थे वो भी भाग रहे थे इधर। कि, किसी भी तरह मुश्किल से गाड़ी में बिठाया गया। Toba Tek Singh को भी गाड़ी में बिठाया गया और लेकर बॉर्डर पर चले गए। जितने भी ऑफर ऑफिसर थे वो गाड़ी में बिठाकर लेकर बॉर्डर पर चले गए। वहाँ पर जब लेकर चले गए बॉर्डर पर तो वहाँ से गाड़ी से पागलों को उतारना मुश्किल हो गया। उतर उतर कर जो औरतें इधर उधर दौड़ने लगी जैसे सांड की तरह, ठीक है, औरतें दौड़ने लगी, जितने भी मेल पागल थे वो भी दौड़ दौड़ने लगे। मतलब काबू करना बहुत ज़्यादा मुश्किल था। जो लेडीज़ पुलिस थी वो भी थी, सभी ऑफिसर भी थे, कंट्रोल किया जा रहा था किसी तरह और कंट्रोल किया भी गया। अब ठीक है, नाम रजिस्टर होने लगा, रजिस्टर के ऊपर नाम रजिस्टर होने लगा जितने भी हिंदू और सिख पागल थे उनको हिंदुस्तान में भेजने के लिए नाम रजिस्टर होने लगा। एक एक करके सभी पागलों का नाम लिखाने लगा। अब बात बारी किसकी आई? Toba Tek Singh की। Toba Tek Singh का नाम लिखा जा रहा था तो धीरे से उसी में से देखिए, Toba Tek Singh भले ही पागल था लेकिन चालाक बहुत ज़्यादा था। Toba Tek Singh धीरे से जो नाम रजिस्टर कर रहा था ना उसी से पूछ लिया, ये बताइए कि Toba Tek Singh नाम का गांव कहाँ है, हिंदुस्तान में है कि पाकिस्तान में है। अब वो जो रजिस्टर मेंटेन कर रहा था वो बोल दिया कि Toba Tek Singh नाम का गाँव पाकिस्तान में है। लो भाई, अब पता चल गया Toba Tek Singh को कि Toba Tek Singh नाम का गाँव कहाँ है, पाकिस्तान में है। अब ये अपने गाँव से बहुत ही ज़्यादा मोहब्बत करता था और इसको पता चल गया कि पाकिस्तान में Toba Tek Singh का नाम का गांव है, अब ये पाकिस्तान में ही रहेगा। इसको भेजा कहाँ जा रहा था? हिंदुस्तान में, लेकिन दौड़कर पाकिस्तान वाले एरिया में जाने लगा। सभी ऑफिसर इसके पीछे दौड़े कि अरे उधर क्यों जा रहे हो, तुम्हें हिंदुस्तान वाले एरिया में जाना है ना, तो चलो इधर चलो। सभी ऑफिसर जितने भी पुलिस थी दौड़ कर उसको खींच कर लाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन Toba Tek Singh एक जगह पर ऐसा तन कर खड़ा हो गया ना, जैसे लग रहा हो कि अब कोई भी आंधी उसको हिला नहीं सकती है। सभी जितने भी ऑफिसर हैं वो ये सोचकर छोड़ दिए कि अभी खड़े रहने दो, जब भेजा जाएगा ना तब इसको मतलब उठाकर भेज दिया जाएगा, अभी खड़े रहने दो, क्या हो जाएगा, यहाँ पर खड़ा है तो ठीक है, जब भेजना होगा तब भेज दिया जाएगा। तो वहीं पर Toba Tek Singh को छोड़ दिया गया, उसी जगह पर खड़ा था Toba Tek Singh. इसको पता चल गया था कि Toba Tek Singh नाम का गाँव पाकिस्तान में है, अब इसको पाकिस्तान में ही रहना है, ठीक है। भले इसके परिवार हिंदुस्तान में चले गए थे, लेकिन इसको पाकिस्तान में ही रहना था। उसी जगह पर Toba Tek Singh खड़ा रहा। सुबह से शाम हो गई, शाम से फिर से सुबह हो गया, और सुबह सूरज निकलने से पहले एक बहुत तेज़ चीख सुनाई दी। सभी ऑफिसर दौड़ते हुए आए तो क्या देखते हैं कि वो इंसान जो पंद्रह सालों से ना ही कभी बैठा था और ना ही कभी लेटा था, वो आज औंधे मुंह लेटा हुआ है। यानी कि Toba Tek Singh की मौत हो गई है सिर्फ हिंदुस्तान और पाकिस्तान के चक्कर में। और Toba Tek Singh की मौत ज़मीन के उस टुकड़े पर हुई रहती है जो ज़मीन का टुकड़ा ना ही हिंदुस्तान का था और ना ही पाकिस्तान का था। उस टुकड़े पर, उस ज़मीन के ऊपर Toba Tek Singh की मौत हुई रहती है। सिर्फ किस वजह से? हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बंटवारे की वजह से। इसी चक्कर में Toba Tek Singh बहुत ही ज़्यादा मेहनत किया और इसको जब पता चला कि पाकिस्तान में Toba Tek Singh है तो ये तन कर खड़ा हो गया, लेकिन किसी भी तरह इसको हिंदुस्तान भेजा जा रहा था और इसी चक्कर में एक मासूम पागल की जान चली गई जिसका नाम था Toba Tek Singh. सोचिए, और यहीं पर जाकर कहानी का दी एंड हो जाता है। लास्ट में Toba Tek Singh की मौत हो जाती है। वो मासूम पागल जिसको पता नहीं, जो अपने गांव से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता था, और हिंदुस्तान पाकिस्तान के बंटवारे में इसकी मौत हो जाती है। तो यहाँ पर फाइनली आप लोगों का चैप्टर कंप्लीट हो गया। अब आप लोगों को पता चल गया होगा कि इस चैप्टर का टाइटल क्यों Toba Tek Singh रखा गया था। एक बार मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ। देखिए, इस कहानी का टाइटल Toba Tek Singh इसीलिए रखा गया है क्योंकि इस कहानी में एक ऐसे इंसान के बारे में बात की गई है जो अपने गाँव Toba Tek Singh से बहुत ही ज़्यादा मोहब्बत करता है, जिसके वजह से उस इंसान को ही Toba Tek Singh के नाम से पुकारा जाता है। और उसको अपने गांव से इतना ज़्यादा मोहब्बत रहता है कि शायद इसी मोहब्बत की वजह से वो पागल भी हो जाता है, और पागल हो जाने के बावजूद भी उसको अपने गांव से इतना ज़्यादा मोहब्बत रहता है कि वो अपने गांव को भूल नहीं पाता है और हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बंटवारे के बाद भी वो अपने गांव वापस जाना चाहता है। और इसी चक्कर में हिंदुस्तान पाकिस्तान के बंटवारे की वजह से अपने गांव वापस लौटने की वजह से उसकी मौत हो जाती है।
तो ये इस इंसान को अपने गांव का जो रिश्ता होता है, इस इंसान को अपने गांव से जो मोहब्बत होती है, जो रिश्ता होता है, उसी को उजागर किया गया है इस चैप्टर में, इस कहानी में, कि उस इंसान को अपने गांव से इतना ज़्यादा मोहब्बत रहता है कि पागल हो जाने के बावजूद भी वो अपने गांव वापस जाना चाहता है। भले ही उसके परिवार वाले हिंदुस्तान चले गए हों, लेकिन वो उसका गाँव पाकिस्तान में था और वो पाकिस्तान में ही यानी कि अपने गाँव में ही रहना चाहता था। तो इसी रिश्ते को उजागर किया गया है इस कहानी में और इसीलिए इस कहानी का टाइटल दिया गया है Toba Tek Singh. I hope आप लोगों को पूरी कहानी समझ में आ गई होगी। यहाँ पर आप लोगों का ये चैप्टर कंप्लीट होता है, लेकिन पूर्ण रूप से कंप्लीट नहीं होता है क्योंकि अभी मुसन्निफ़ यानी कि लेखक के बारे में जानना बाकी है। तो अब चलिए हम लोग समझते हैं Shahadat Hasan Mantu के बारे में सारा इन्फॉर्मेशन जो आप लोगों के बुक में दिया गया है। हाँ, तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, ये रहा Shahadat Hasan Mantu का इमेज, तस्वीर देखिए, वो भी नहीं तो लिखते हुए दिखाया गया है। ये रहा फोटो, आप लोग देख लिए। और चलिए समझ लेते हैं सारा इन्फॉर्मेशन। यहाँ पर लिखा हुआ है Shahadat Hasan Mantu 11 मई 1912 ईस्वी को मौजूदा लुधियाना, जो कि पंजाब में है, के सिमराला गांव में उनकी पैदाइश हुई थी। याद रखिएगा, Shahadat Hasan Mantu की पैदाइश कब हुई, तो 11 मई 1911 को। कहाँ पर, तो पंजाब के लुधियाना के सिमराला गाँव में। मंटू के वालिद यानी कि पिताजी का नाम था ख्वाजा गुलाम हसन। इस बार क्वेश्चन 12th class में पूछ दिया था, तो हर एक एक इन्फॉर्मेशन इनके बारे में याद रखिएगा, ठीक है। और Shahadat Hasan Mantu की वालिदा यानी कि माँ का नाम था सरदार बेगम। अमृतसर में उन्होंने तालीम हासिल की, जो भी पढ़ाई लिखाई की है वो अमृतसर में ही किए, लेकिन इंट्रेंस से आगे नहीं बढ़ सके, इंट्रेंस का जो एग्ज़ाम है उसे निकाल नहीं सके। एक मुख्तसर मुद्दत के लिए अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में उनका दाखिला हुआ। कुछ समय के लिए इनका अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में एडमिशन हुआ, लेकिन बीमारी की वजह से वो उन्हें अलीगढ़ छोड़ना पड़ा, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जो है ना उन्हें छोड़ देना पड़ा। आगे देखिए, ढेर सारा इन्फॉर्मेशन इनके बारे में दिया गया है। 1933 में उनकी अदबी ज़िंदगी का आगाज़ हुआ, यानी कि 1933 ईस्वी से Shahadat Hasan Mantu जो है ना लिखना स्टार्ट किए। उन, उस दौरान वो अखबार में कालम नवीसी और अदालत की फ़राइज़ अंजाम दिए। मगरिबी अदब के तराजिम भी उन्होंने शुरू कर दिए और उनका पहला अफसाना अमृतसर, अमृतसर से निकलने वाले रिसाले खलक के, के अगस्त 1934 ईस्वी के शुमार में तमाशा उन्वान से शाये हुआ। देखिए, Shahadat Hasan Mantu का पहला अफसाना का नाम क्या है, तमाशा, याद रखिएगा। और ये कब शाये हुआ था, कब प्रकाशित हुआ था, तो 1934 ईस्वी में। और कौन से रिसाले से, तो रिसाला यानी कि पत्रिका का नाम था खलक, याद रखना है, क्वेश्चन पूछ देता है। उन्होंने सहाफ़त को शुरू के ज़माने में अपनी रोज़ी रोटी का ज़रिया बनाया। बाद में कलमी दुनिया से भी उनका ताल्लुक़, एक मिनट ज़रा इसको छोटा कर देते हैं, हाँ, उनका ताल्लुक़ कायम हुआ और बहुत सारी फ़िल्मों की कहानी, मुकालमे या मंजरनामे उन्होंने कलमबंद किए। अपनी नगरिया, चल चल रे नौजवान, बे, बेगम, शिकारी, पड़ोसन, गालिब घमंडी और आठ दिन जैसी फ़िल्में मंटू के कलम से निकले। ये सारा जो है ना Shahadat Hasan Mantu का लिखा गया फ़िल्म है, याद रखिएगा। इनमें कई अपने ज़माने की बहुत नहायत मशहूर फ़िल्में हैं। मंटू असलन अफसाना निगार थे। मंटू जो है ना रियल में वो अफसाना निगार थे और उनकी शनाख्त भी इसी हवाले से कायम हुई और उनका पहला अफसानवी मजमू आतिश पारे है। Shahadat Hasan Mantu बहुत ही फेमस अफसाना निगार है, बहुत अच्छा कहानी लिखते हैं और इनको कहानी लिखने की वजह से ही सबसे ज़्यादा शोहरत मिली। और उनका पहला अफसानवी मजमू यानी कि पहला कहानी का किताब का नाम है आतिश पारे, याद रखना है। और ये कब प्रकाशित हुआ था? तो उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। धुआं, चौगद, खाली बोतलें, खाली डब्बे, नमरूद की खुदाई, सड़क के किनारे, ऊपर नीचे और दरमियान, सरकुंडों के पीछे वगैरह उनके मशहूर अफसानवी मजमूए। ये सब क्या है? उनका कहानी का किताब का नाम है, याद रखना है। उन्होंने मुख्तसर तरीन अफसानों का एक मजमुआ स्याह हाशिए किया जिसमें तकसीम मुल्क का इल्मी और सियासी एतबार से जो लानियत को निशाना बनाया गया है। देखिए उन्होंने एक शॉर्ट कॉट अफसाना, मतलब ज़्यादा लंबा अफसाना नहीं लिखे, शॉर्ट अफसाना लिखे जिसका नाम था स्याह हाशिए और इसमें सियासी एतबार से जो है ना सियासी को यानी कि पॉलिटिक्स का निशाना बनाए थे। मंटू ने एक नावल लिखा जिसका नाम बग़ैर उन्वान के है। मंटू जो है ना Shahadat Hasan Mantu, उन्होंने एक नावल भी लिखा जिसका टाइटल उन्होंने नहीं दिया। खाके और ड्रामे भी लिखे। Shahadat Hasan Mantu खाके भी लिखे थे और ड्रामे भी लिखे थे। उन्नीस सौ उनतालीस में बेगम सूफिया से उनकी शादी हुई। जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस में मंटू पाकिस्तान चले गए, जहां अट्ठारह जनवरी उन्नीस सौ पचपन को लाहौर में ही उनका इंतकाल हो गया। मुख्तसर हयात के बावजूद मंटू ने बहुत ज़्यादा लिखा, मतलब बहुत सारे ये किताबें लिखे। और आगे जो इम्पोर्टेंट है वो मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ। अंग्रेज़ों की हुकूमत में उनके बाज़ अफसानों को को मुकदमात का निशाना बनाया गया, यानी कि उस वक्त हिंदुस्तान पर अंग्रेज़ों की हुकूमत थी और इसीलिए जब ये अफसाने लिखते थे तो कई अफसाने ऐसे हैं जिन पर मुकदमात चले, यानी कि केस ठुकाया था, ठीक है। और उस अफसाना का नाम भी दिया गया है, जैसे कि ठंडा गोश्त, काली सलवार, धुआं, खोल दो और ऊपर नीचे और दरमियान, ये ऐसे अफसाने हैं जिस पर मुकदमा यानी कि केस ठुकाया था। याद रखना है, ये क्वेश्चन पूछ देता है। मंटू गैर रिवायती फ़िक्र के हामिल अफसाना निगार थे। उन्होंने सियासत हो या घरेलू ज़िंदगी, हर जगह बाज़ ऐसे खरे सवालात कायम किए जिनकी वजह से लोगों की परेशानियां बढ़ जाती थी। मंटो के यहाँ तंज़ अंदाज़ भी उनके अफसानों की काट में इजाफ़ा कर देता था। मतलब बहुत ही अच्छे अच्छे ये कहानियाँ लिखते थे और ये अपनी कहानी में रियलिटी, सच्चाई ज़ाहिर करते थे। छोटे छोटे और सादे जुमले में अपनी बात मुकम्मल कर लेते थे। ये सारी बात थी, ये सारी खूबियाँ थी। प्रेमचंद के बाद मंटू, बेदी, कृष्णचंद्र और इस्मत चुगताई से मिलकर उर्दू अफसाने की सबसे ताकतवर नस्ल सामने आती है। नया कानून से लेकर Toba Tek Singh तक उनके यहाँ सियासी अफसानों की कोई कमी नहीं है। Shahadat Hasan Mantu जो है ना, उनका इन ये भी याद रखिएगा, नया कानून नाम का अफसाना, नया कानून से लेकर Toba Tek Singh तक जो है ना सियासी अफसानों की कोई कमी नहीं है Shahadat Hasan Mantu के पास। तो फाइनली अब यहाँ पर हो जाता है 12th class के उर्दू का जो चैप्टर नंबर 7 है Toba Tek Singh, ये चैप्टर पूर्ण रूप से कंप्लीट, क्योंकि आप लोग मुसन्निफ़ के बारे में सारा इन्फॉर्मेशन समझ गए और पूरी कहानी मैं आप लोगों को बता दी, तो पूर्ण रूप से यहाँ पर आप लोग का चैप्टर कंप्लीट हो गया। I hope आप लोगों को पूरा चैप्टर समझ में आया होगा, पूरी कहानी, मुसन्निफ़ के बारे में हर एक चीज़ समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ चीज़ें समझ में आ गई है, और वीडियो को फटाफट लाइक कर दे अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो, और चारों तरफ शेयर कर दे अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके और ये दर्द भरी इमोशनल भरी कहानी वो भी सुन सके, ठीक है। और कोई भी कंफ्यूजन हो तो भी आप हमें कमेंट में लिख कर बताएं ताकि अगले वीडियो में उस कंफ्यूजन को मैं क्लियर कर सकूं, ठीक है। और अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो और ऑल लाइव क्लास का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, इसी के साथ मैं आप लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।